Hello everyone, welcome to Abhipedia powered by Abhimanyu IAS. हाँ जी बच्चे, और आज का हमारा टॉपिक है mirror image and water image. जैसा कि आप सभी जानते हैं कि अभी इस टाइम पे सीपीओ के लिए हम आप लोगों की तैयारी करवा रहे हैं, SSC CPO के लिए। देखो बेटा, कंप्लीट कोर्स आपका free of course, free of cost हम आप लोगों को करवा रहे हैं, कोई चार्जेस नहीं है इसके आपके, ठीक है ना। तो इसलिए आप ये देखो कि हाँ जी, आपको टेस्ट भी हम प्रोवाइड करवा रहे हैं, कंप्लीट कोर्स भी आपको प्रोवाइड करवा रहे हैं। तो हमारी कोशिश ये है कि हाँ जी, जैसे तैसे करके कि आप लोगों का एग्ज़ाम क्लियर हो। हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कि हाँ जी आप लोग इस एग्ज़ाम को क्लियर करो। पर बेटा जी, कल हमारे कोशिश करने से बात नहीं बननी है, आप लोगों को भी अपने एफर्ट करने पड़ेंगे। अगर आप सीरियसली चाहते हो कि एग्ज़ाम क्लियर हो तो उसके लिए आपको देखो हर एक क्लास को प्रॉपर तरीके से समझना है, हर एक क्लास को अटेंड करना है, क्लास के अंदर क्या कराया जाता है। देखो हम टॉपिक भी आपको क्लियर करवा रहे हैं, साथ साथ में जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वो भी हम आप लोगों को सारे करवा रहे हैं, ठीक है। तो इसलिए अब देखिए, जो भी टॉपिक हम कराते हैं तो मेरी ये कोशिश है कि आपको एक एक पॉइंट अच्छे से क्लियर करवाया जाए। मेरी क्या, हमारे सारे स्टाफ की ये कोशिश है कि जो भी आपके सब्जेक्ट्स हैं तो सभी सब्जेक्ट्स को अच्छे तरीके से आप लोगों को क्लियर करवाया जाए। तो देखिए बेटा, आप लोगों ने क्या करना है, अगर किसी ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को आपने सब्सक्राइब करना है, ठीक है। रजिस्टर नहीं किया है वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, आप लोगों ने अपने आप को रजिस्टर करवाना है, ठीक है। वीडियोस आप यहाँ पे यूट्यूब पे देखते हो, इसके अलावा रजिस्ट्रेशन अगर आप कराते हो तो वहाँ पे आप लोगों को इसकी पीडीएफ भी अवेलेबल है, ठीक है। क्लास की पीडीएफ के अलावा आप लोगों को वहाँ पे टेस्ट भी अवेलेबल हैं, ठीक है, स्टडी नोट्स भी अवेलेबल हैं। अगर आप प्रॉपर तरीके से सारा करते हैं, अच्छे से स्टडी नोट को रीड करते हैं, अच्छे से आप अपना टेस्ट देते हैं, तो उससे आपको ये पता चल जाएगा कि हाँ जी आप लोगों की कितनी तैयारी है। इसके अलावा वहाँ पे आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स भी मिलेंगे। प्रीवियस ईयर, जैसे अभी आज हमारा टॉपिक है mirror image and water image, ठीक है जी। तो मिरर इमेज और वाटर इमेज में प्रीवियस ईयर में कैसे क्वेश्चंस आप लोगों के आए हुए हैं, वो सारे के सारे क्वेश्चंस आप लोगों को हमारे ओएनसी पे अवेलेबल है, तो वहाँ पे आप उनको भी करके देख सकते हो। इवन मैं आप लोगों को ये कहती हूँ कि अगर आप लोगों को उसमें भी कोई डाउट आता है बेटा, देखो अगर आपको उसमें से भी कोई डाउट आता है तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर ओएनसी के अंदर जो हमारा वहाँ पे हमने एक ऑप्शन दिया हुआ है कि आप वहाँ पे आप कमेंट कर सकते हो कि इस क्वेश्चन में मैडम डाउट, आप वहाँ पे क्वेश्चन डालिए, ठीक है। इवन हम आपको वो डाउट्स भी क्लियर करेंगे, ठीक है। हमारा पूरा पूरा मोटिव यही है कि आप लोगों का पेपर क्लियर हो और आप लोग कहें कि हाँ जी अभिपीडिया की तरफ से हमारे तरफ पर कोशिश करी गई, हमारे ऊपर मेहनत की गई, तो आज हमारा पेपर क्लियर है, ठीक है बेटा जी। तो जल्दी से शेयर कर दीजिए वीडियो को ताकि आपके जो बाकी फ्रेंड्स हैं वो भी क्लास में आ जाए और हम जल्दी से अपनी क्लास को स्टार्ट कर सकें।
हाँ जी बेटा जल्दी से शेयर कर दीजिए। फिर आज का टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट है, mirror image and water image काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है आज का हमारा, और काफ़ी अच्छे अच्छे क्वेश्चंस इसमें हम करेंगे। जितनी भी टाइप्स के क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं वो सारी टाइप्स हम क्लियर करने वाले हैं आज। तो बेटा जी स्टार्ट कर रहे हैं हम टॉपिक। आज का हमारा टॉपिक है mirror image and water image. तो फर्स्ट क्वेश्चन करने से पहले हम सबसे पहले ये देखेंगे कि Mirror इमेज होता क्या है। क्वेश्चंस पे जाएंगे, क्वेश्चंस पे जल्दी से हम मूव करेंगे। बस थोड़ा सा हल्का सा हमने पहले ये देखना है कि हाँ जी होता क्या है। मिरर सभी को पता है, दर्पण, ठीक है। हाँ जी मिरर मतलब बेटा दर्पण। दर्पण में मान लो मैं, मेरे पास में कोई भी एक आइटम है, लाइक मेरे पास में एक मार्कर है या मेरे पास में, ठीक है, ये है, तो अब यहाँ पे इसको हम अगर मिरर में देखेंगे तो वो हमें कैसे दिखाई देगी, ठीक है। जैसे कि मेरे पास में यहाँ पे मैंने एक ट्रायंगल लिया हुआ है, ठीक है जी, इसके साइड में मैंने ए लिखा है, इसके साइड में बी लिखा है। यहाँ पे बेटा जी हमारे पास में एक मिरर है, इस मिरर के अंदर जब आप देखते हो तो ये आपको कैसा दिखाई देगा। तो मिरर में जब भी हम किसी भी ऑब्जेक्ट को देखते हैं तो उसका लेफ्ट पार्ट बेटा लेफ्ट राइट में चला जाता है और राइट किस में चला जाता है, लेफ्ट में चला जाता है। तो जो बी है, बी हमारा ऐसे लिखा जाएगा, ठीक है जी। ट्रायंगल ऐसा ही रहेगा ऑब्वियसली, और ए जो है वो हमारा इधर आ जाएगा, मतलब लेफ्ट पार्ट बेटा राइट में चला जाएगा, राइट पार्ट लेफ्ट में चला जाएगा, ठीक है। हाँ जी शरीक कह रहे मैम अभी टेस्ट पीडीएफ के टेलीग्राम कर दो। देखिए बेटा जी ए, हमारा ग्रुप भी बना हुआ है, टेलीग्राम ग्रुप है, उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक भी अवेलेबल है। और शाम को हम डेली जो टेस्ट का लिंक है वो टेलीग्राम पे भी भेजते हैं आप लोगों को, सो that कि आप टेस्ट कर सको, ठीक है। टेस्ट को अटेम्प्ट करना है सभी ने। चलो जी, तो देखिए अब अगर मेरे पास में कुछ अल्फ़ाबेट्स है, उनको अगर मैं वा-, अ, उनकी मैं Mirror इमेज देखती हूँ तो ऐसे दिखाई देगी, आप लोगों की स्क्रीन पे अवेलेबल है। देखो जीरो जीरो की तरह ही दिखाई देगा, वन देखो ऐसे है तो ये क्या हो जाएगा बेटा, इस तरह से आ जाएगा, ठीक है। टू ऐसे है तो ये ऐसे आ जाएगा। तो यहाँ पे स्क्रीन पे आपके पास में सभी के सभी letters, numbers, letters, number, small letters and capital सभी की Mirror इमेज अवेलेबल है। या तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है, या नोट डाउन कर लीजिए, जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए बेटा, ठीक है जी। हो गया, सभी का स्क्रीनशॉट ले लिया है। अब इसको आपने समझना है कि जब भी हमारे पास में कोई भी अल्फ़ाबेट आता है तो उसकी Mirror इमेज कैसी बनेगी, ओके, सो स्टार्ट करते हैं जल्दी से। चलो जी, अब यहाँ पे आपने एक पॉइंट और ध्यान रखना है कि हमारे पास में बेटा जितने भी अल्फ़ाबेट्स हैं, ठीक है, उनकी एक Mirror इमेज आएगी, उसके सारे अल्फ़ाबेट्स की Mirror इमेज चेंज नहीं होती। जैसे यहाँ पे हमने ए लिखा, ठीक है, यहाँ पे भी हमारा ऐसा ही है और मिरर के अंदर भी हमारा ऐसा ही है। तो एक डायरेक्ट क्वेश्चन एग्जाम के अंदर आ जाता है। क्या क्वेश्चन आ जाता है कि कितने अल्फ़ाबेट्स हैं जिनकी Mirror इमेज सेम है रहती है, कितने अल्फ़ाबेट्स ऐसे हैं जिनकी Mirror इमेज सेम रहती है। तो बेटा जी 11 अल्फ़ाबेट्स है जिनकी Mirror इमेज सेम रहती है और दो न्यूमेरिक डिजिट है, क्या, 0 और 8, 0 और 8 वो उनकी भी आपकी Mirror इमेज सेम रहती है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे आपके पास में क्वेश्चन एक अवेलेबल है। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि choose the alternative which is closely resemble to the mirror image of the given combination. अब यहाँ पे आपके पास में एक वर्ड गिवन है, word letters plus alphabets, letters plus numbers, सारे के सारे आपके पास में अवेलेबल है। क्या लिखा हुआ है देखो, A N S, A N S, ठीक है बेटा, A N S four three Q, four three Q one two. और हमें क्या बताना है, इसकी Mirror इमेज बतानी है। हाँ जी शाबाश बेटा, क्वेश्चन के आंसर आना शुरू हो गया। कृष्णा किट्टू कह रहे हैं 2, वेरी गुड। हाँ जी, तो Mirror इमेज फाइंड आउट करने के लिए करना क्या है, हमने सिर्फ इतना करना है, जो लेफ्ट पोर्शन है वो बेटा आपका राइट में चला जाएगा, ठीक है, और जो राइट पोर्शन है वो आपका लेफ्ट में चला जाएगा। तो यहाँ से जो 2 है, ठीक है, टू, टू हमारा इधर आ जाएगा और ए हमारा इधर आ जाएगा, ठीक है। बाकी और देखो अब हमारे पास में चार ऑप्शन में इस तरह का हमें कहीं पे भी नहीं दिखाई दे रहा, ठीक है, हमें कहीं पे भी नहीं दिखाई दे रहा, सिर्फ सेकंड ऑप्शन ऐसी है जिसके अंदर हमें ऐसा दिख रहा है। तो आंसर क्या आ जाएगा, second option is the correct answer. बिल्कुल सही है बेटा, जिन जिन का भी सेकंड ऑप्शन आ रहा है बिल्कुल सही है। देखो बेटा कंप्लीट कोर्स करवा रहे हैं हम आप लोगों को, बिल्कुल सीरियस होके तैयारी करनी है। नेक्स्ट देखो क्या है, चलो शाबाश, तो बताइए। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे अपने पास में आ रहा है T A R A I N one zero one four A, ठीक है। इसके हमें क्या बताने, क्वेश्चन है, कहता है choose the alternative which is closely resembles the mirror image of the given combination. वह विकल्प चुने जो दिए गए संयो-, संयोजन की दर्पण छवि से निकट से मिलता जुलता है। हिंदी ज़्यादा मुश्किल है बेटा जी। तो देखो बेटा टी जो है, टी आपका लेफ्ट से राइट में चला जाएगा, टी लेफ्ट से राइट में चला जाएगा और ए आपका राइट से लेफ्ट में आ जाएगा। तो देखो सेकंड और फोर्थ, सेकंड और फोर्थ दोनों ऑप्शन के अंदर ऐसा ही हो रहा है, तो हमें नेक्स्ट आगे भी चेक करना है। अब उसके बाद में बेटा फोर आपका, हाँ जी, अब उसके बाद में फोर जो है, फोर हमारा सेकंड लेफ्ट पोजीशन में आ जाएगा। सेकंड लेफ्ट पोजीशन में सेकंड के अंदर बेटा वन आ रहा है और फोर्थ के अंदर फोर्थ आ रहा है, तो बिल्कुल फोर्थ आंसर आ जाएगा। क्या आंसर आ जाएगा? Fourth option is the correct answer. जिन जिनका भी फोर्थ आंसर है बिल्कुल सही है। तो देखो Mirror इमेज आसान टॉपिक है, बट देखो इसके अंदर से आपके काफ़ी क्वेश्चंस एग्जाम में आ जाते हैं। आसान है बट आसान करके ऐसा नहीं है कि हमने प्रैक्टिस नहीं करनी है। Practice makes a man perfect. बेटा जितनी प्रैक्टिस करोगे ना उतना ही आप लोगों का क्या होगा कि एक तो आपकी एक्यूरेसी बढ़ जाएगी और आपकी स्पीड भी बढ़ जाएगी, ठीक है। हाँ जी, तो नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों की स्क्रीन पे, देखिए क्या है। One nine six five, one nine six five I N D O P A की पी ए के, तो इसकी बेटा Mirror इमेज बतानी है आपने, Mirror इमेज। तो Mirror इमेज में मैंने आपको बताया कि लेफ्ट पोर्शन आपका राइट में चला जाता है, लेफ्ट राइट में और राइट आपका लेफ्ट में। अब यहाँ पे देखो कि वन जो है, वन आपका लेफ्ट में है बेटा, लेफ्ट से चला जाएगा राइट में, ठीक है, और के आपका राइट में आ जाएगा। तो फर्स्ट, थर्ड और फिफ्थ, फर्स्ट थर्ड फिफ्थ तीनों के अंदर ही के हमारा कहाँ चला गया है, राइट से लेफ्ट में चला गया, ठीक है। अब उसके बाद में यहाँ पे हम चेक करेंगे कि नेक्स्ट क्या जा रहा है हमारा, ए, ए हमारे पास में अगेन तीनों ऑप्शन में आ रहा है, वेरी गुड। उसके बाद में बेटा पी, अब पी जो है, पी भी तीनों की तीनों ऑप्शंस के अंदर आ रहा है, देन ओ, फिर है बेटा एन, ओ के बाद में आएगा एन। अब यहाँ पे हमारी फर्स्ट और सेकंड, फर्स्ट ओ डी, ठीक है, ओ के बाद में बेटा डी, डी के बाद में एन वन फाइव। अब उसके बाद में यहाँ पे देखो जो नाइन है, ठीक है ना, वन फाइव सिक्स, सिक्स को देखो बेटा ये कैसे लिख रहा है। यहाँ पे अपने पास में जो ऑप्शंस है उनको ध्यान से देखो आप। जो सिक्स है, सिक्स को ये कैसे लिख रहा है, सिक्स, सिक्स बेटा देखो ऐसे आता है, ठीक है। जब हम मिरर में देखेंगे तो पलट जाएगा, वो कैसे आ जाएगा, ऐसे आएगा देखो। हाँ जी बताओ, शाबाश। रितिका कह रहे हैं थर्ड, शरीक कह रहे हैं थर्ड, टारगेट जॉब्स कृष्णा कह रहे हैं फोर। देखो बेटा फोर्थ ऑप्शन पे फोकस करो, यहाँ पे आपका फोर्थ ऑप्शन आएगी, बिल्कुल सही है। जिन जिन का भी फोर्थ ऑप्शन आंसर है बिल्कुल सही जवाब है, ठीक है। तो क्या आंसर आ जाएगा, fourth option is the correct option.
हाँ जी, नेक्स्ट देखिए बेटा जी क्या है, choose the alternative which is closely resembles in the mirror image of the given combination. देखो बेटा हर तरह के क्वेश्चन करवा रही हूँ, अभी आप लोगों को अल्फाबेट से रिलेटेड Mirror इमेज बता रही हूँ मैं। इसके अलावा जो आपकी क्लॉक से रिलेटेड Mirror इमेज है वो भी करेंगे हम, ठीक है। फिगर से रिलेटेड Mirror इमेज है वो भी करेंगे हम, ठीक है। देखो बेटा नाइन ऐसे है तो नाइन इस तरह से हो जाएगा, क्लियर है। हाँ जी, अब यहाँ पे देखो नेक्स्ट क्या कह रहा है बेटा, मलयालम। अब यहाँ पे देखो मलयालम को कैसे लिखेंगे, फोर्थ है आपके पास में, एम तो दोनों केसेस में सेम ही रहेगा, ए भी दोनों केसेस में सेम रहेगा। एल, एल को देखो आप, एल की पोजीशन चेंज हो जाएगी। एल हमारे पास में देखो बेटा ऐसे लिखा हुआ है, ठीक है। जब मिरर में देखेंगे तो अपोजिट हो जाएगा, कैसे हो जाएगा, इस तरह से बन जाएगा। अच्छा दिखाई नहीं दिया, इधर लिख देते हैं, कोई बात नहीं। अपने डाउट्स क्लियर करते हुए चलना है बेटा। हाँ जी देखिए डाउट्स को बेटा क्लियर करते हुए चलना है। हाँ जी जसप्रीत कौर बेटा जी क्लासेस रेगुलर आ रही है, अभी सीपीओ के लिए रेगुलर क्लासेस प्रोवाइड करवा रहे हैं हम आप लोगों को, और कंप्लीट कोर्स भी करवा रहे हैं जसप्रीत। अल्टरनेटिव डेज के ऊपर क्लासेस होते हैं, एक दिन के अंदर बेटा दो क्लासेस प्रोवाइड करवा रहे हैं हम सीपीओ की, ठीक है। अब दो क्लासेस के अंदर ये है कि आपके पास में एक साढ़े तीन बजे का टाइम होता है, एक साढ़े चार बजे का टाइम होता है, ठीक है। टाइम अगर चेंज भी होता है तो उसका मैसेज पहुंच जाता है आप लोगों के पास में। एक आप लोगों ने एक और काम करना है कि यहाँ पे एक बेल आइकन बना हुआ है बेटा, उसके ऊपर आपने क्लिक करना है, एक बार बेल आइकन को एक बार प्रेस करना। उससे ये है कि कोई भी नोटिफिकेशन अगर आता है तो वो सीधा आपके पास चला जाएगा कि हाँ जी क्लास की टाइमिंग ये है, जो भी क्लास से रिगार्डिंग मैसेज होगा, ठीक है। हाँ जी चलो जी क्वेश्चन देख रहे थे हम, शाबाश बताइए, वेरी गुड, बताइए बेटा क्वेश्चन नंबर फोर मलयालम। देखो एम सेम रहेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ए सेम रहेगा, एल की पोजीशन चेंज होगी, ठीक है, एल की पोजीशन चेंज होगी। देखो यहाँ पे बेटा ए आपका अगेन सेम रहेगा, वाई आपका सेम रहेगा, तो कौन से आ रहा है, सेकंड ऑप्शन जो है, हाँ जी सेकंड ऑप्शन के अंदर आपका क्या है, सिर्फ एल चेंज हो रहा है, तो ये आपकी Mirror इमेज आ गई है, तो second option is the correct answer, ठीक है जी। हाँ जी तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों की स्क्रीन पे देखिए, कहता है choose the alternative which is closely resembles the mirror image of the given combination. Effective, effective के लिए बताना है। तो अब यहाँ पे पहले देखो बेटा जो ई है, ई यहाँ पे हमारे पास में ऐसे बन रहा है, ठीक है। तो ध्यान रखना है कि ई है जो, वो जब मिरर के अंदर देखोगे तो कैसा दिखेगा, ऐसा दिखेगा। अब आप देखो ठीक है, हाँ जी, ई आपका ऐसे दिखाई दे रहा है बेटा, जब मिरर के अंदर देखोगे तो उल्टा हो जाएगा, सिंपल सी बात है। ठीक है, हाँ जी, जल्दी से आंसर बता दीजिए अब। हाँ जी, जसप्रीत कौर कह रहे हैं पटवारी, पटवारी का बैच बेटा, पटवारी की अभी वैकेंसीज आ जाती है, उसके बाद में पेड कोर्स स्टार्ट करेंगे। आपका फ्री वार्म अप कोर्स हमने पूरा कंप्लीट करवाया है आप लोगों को। हाँ जी, कंप्लीट कोर्स भी शुरू करेंगे, इसका पेड कोर्स शुरू करेंगे, अभी वैकेंसीज आ जाती है बेटा जी। हाँ जी, वेरी गुड। जिन जिन भी कैंडिडेट्स का फर्स्ट आंसर है बिल्कुल सही है, इफेक्टिव। देखो बेटा यहाँ पे ई चेंज हो गया, उसके बाद में आएगा वी, चेंज होके आएगा, फिर क्या आएगा, वी आएगा। ठीक है जी, अब यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन और फोर्थ ऑप्शन यही है, सेकंड और थर्ड तो पहले कैंसिल आउट होगी, उसके बाद आएगा बेटा क्या, आई, उसके बाद आएगा हमारे पास में आई। क्लियर? हाँ जी, तो हमारे पास में बिल्कुल सही है बेटा, जिनका फर्स्ट आंसर है उनका बिल्कुल सही है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी को डाउट हो इसके अंदर, क्वेश्चन नंबर फाइव में किसी को कोई भी डाउट हो? हाँ जी, गौरव कुमार कह रहे हैं फॉर्म भरते समय फोटो नहीं बेटा, कोई प्रॉब्लम तो नहीं होनी चाहिए नाम लिखने से। और जसप्रीत कौर कह रहे हैं मैडम अकाउंट की क्लास, अकाउंट की क्लास बेटा फ्री वार्म अप कोर्स था आप लोगों का, ये जो हमारा कोर्स था वो फ्री वार्म अप कोर्स था, और फ्री वार्म अप कोर्स के अंदर, हाँ जी, जो फ्री वार्म अप कोर्स है बेटा उसके अंदर हमने जस्ट इंट्रोडक्टरी क्लासेस ली है, उसके बाद में जो कंप्लीट कोर्स करवाएँगे, जैसे अभी सीपीओ का है, सीपीओ का हम कंप्लीट कोर्स करवा रहे हैं, इसके अंदर से कुछ भी मिस नहीं होगा आप लोगों का। चलो जी, अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लें। इस क्वेश्चन में किसी को कोई भी डाउट? क्वेश्चन बिल्कुल क्लियर है सभी का। चलो जी, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखो कह रहा है find the mirror image when the exact time shown in the clock was 8:40। Clock है आपकी एक, ध्यान से देखना है, बातें काफी होगी, पहले थोड़ी देर बिल्कुल ध्यान से समझना है इसको। हमारे पास में बेटा जी एक क्लॉक है, ठीक है जी, क्लॉक बन गई आपकी।
अब यहाँ पे कह रहा है कि इस टाइम पे आपका 8:40 का टाइम है। 8:40 मतलब कि जो एक हेड है वो आपका यहाँ पे है, ठीक है, 8:40 का टाइम है, ठीक है। तो 8:40 मतलब कि दूसरा भी हेड आपका यहीं पे है, दोनों के 8 वाला एक थोड़ा सा यहाँ पे आपका आ गया, ठीक है, और एक आपका यहाँ पे है। इस तरह से कुछ होगा टाइम 8:40। अब अब 8:40 है तो कह रहा है कि क्या बताना है, इसका Mirror इमेज बतानी है हमने बेटा। जब Mirror इमेज बतानी है तो Mirror इमेज के अंदर क्या होगा, अपोजिट चला जाएगा। अपोजिट चला जाएगा तो यहाँ पे जो ये वाली सुई है, ठीक है ना, ये इसके अपोजिट जाके किधर जाएगी, ऑलमोस्ट यहाँ पे जाएगी। क्लियर, ध्यान से देखना सभी को, ध्यान सभी ने ध्यान से समझना है इसको, ठीक है। और जो दूसरी है वो आपकी कहाँ पे चली जाएगी, ऑलमोस्ट ये आपकी यहाँ पे जाएगी ऑलमोस्ट, ठीक है। तो इतना टाइम हो गया, तो तीन बज के बीस मिनट हो गए आपके, तीन बज के बीस मिनट का टाइम आएगा। बट यहाँ पे तो हमने क्लॉक जो है वो ड्रॉ करी है। मैं ये कहती हूँ क्लॉक ड्रॉ करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके एग्जाम में इस तरह का क्वेश्चन आता है तो सिंपल सा देखो बेटा क्या करना है कि टोटल अपने पास में बारह घंटे हैं, ये दिखाई दे रहे हैं हमें। सीधा आपने क्या करना है कि बारह ऐसे लिखते हैं, देखो बारह ऐसे लिखते हैं। अब इसको मैं ऐसे भी तो लिख सकती हूँ, इसमें किसी को कोई भी डाउट? हाँ जी ऐसे लिख सकते हैं बेटा जी, बिल्कुल लिख सकते हैं। अब यहाँ पे देखो आप कि करना क्या है, इसने कहा है कि टाइम दिया हुआ है 8:40, इसके अंदर से आप 8:40 को माइनस कर दीजिए, ठीक है। तो आपके पास में क्या बच गया, 320 बच गया। 320 is your answer. Simple C trick है, करना क्या है, 11:60 में से उसको माइनस कर देंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। क्या करना है, 11:60 के अंदर से उसको माइनस कर देना। बहुत ही बढ़िया मेथड है ये, और इस तरह का क्वेश्चन एग्जाम में आ जाता है और हम वहां पे क्या करते हैं, अपनी क्लॉक ड्रॉ करते रह जाते हैं, ठीक है। टाइम नहीं लगाना है, बिल्कुल ही बढ़िया मेथड बताया मैंने आप लोगों को। क्या करना है, उसको 12:60 में से बेटा माइनस कर दोगे तो आप लोगों का आंसर आ जाएगा। क्लियर है सभी को? ठीक है, तो नेक्स्ट का जवाब दीजिए मुझे जल्दी से, फटाफट जल्दी से बता दीजिए बेटा क्या जवाब आएगा। Find the mirror image when the exact time shown in a clock was 607। छः बज के सात मिनट है, छः बज के सात मिनट। अब देखो यहाँ पे छः बज के सात मिनट, तो हम क्या करेंगे, इसको माइनस करेंगे किस में से, ग्यारह साठ में से माइनस करेंगे, करेंगे। तो हाँ जी आंसर वेरी गुड, आंसर आना शुरू हो गया, शाबाश बेटा जी। क्या है अपना आंसर, बिल्कुल सही है 553, बिल्कुल सही है बेटा जी, 553 बिल्कुल सही है, C is the correct option, ठीक है। बिल्कुल सभी को क्लियर है, कोई डाउट अगर एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन आता है कर लेंगे आप? हाँ जी बिल्कुल कर लेंगे।
हाँ जी, बी ऑप्शन भी आ रहा है। बी कैसे आएगा? देखो बेटा, हमारे पास में हमने माइनस करना ग्यारह साठ में से, ये बी ऑप्शन आ रहा है किसी बच्चे का, तो बी ऑप्शन नहीं आएगा बेटा, सी ऑप्शन आएगा। देखो क्या है, इलेवन सिक्सटी, इलेवन सिक्सटी में से आप सिक्स जीरो सेवन को माइनस करोगे, ठीक है, तो ये हमारे पास में क्या आ गया बेटा, five fifty three. So five fifty three is the correct answer, ठीक है। हाँ जी, सो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जल्दी से बता दीजिए मुझे। कह रहा है कि if a clock shows four hour and twelve minutes, four hour and twelve minutes, what time does it mirror image now? चार बज के बारह मिनट, चार बज के बारह मिनट दिखाई दे रहे हैं मुझे मेरी क्लॉक में, तो उसकी Mirror इमेज क्या होगी? चार बज के बारह मिनट। क्या करना है बेटा, सीधा इसको आप माइनस कर दोगे, ठीक है। क्लियर है बेटा जी सभी को? कोई इसके अंदर डाउट? मेरे हिसाब से कोई डाउट नहीं रहना चाहिए। हाँ जी बेटा जी, बिल्कुल सभी में लगेगा ये रूल, कोई भी टाइम अगर आपके पास में दिया हुआ है सभी में ये रूल लगेगा, ठीक है। हाँ, अगर किसी में, अगर आपको जो टाइम है ट्वेंटी फोर आवर्स वाली घड़ी के अकॉर्डिंग दे रखा है, लाइक अपने पास में, अ, टाइम दे दिया फोर्टीन, ठीक है, फोर्टीन ट्वेंटी, ठीक है, तो फोर्टीन हमें पता है, तो उसके अंदर क्या लोगे आप, तेईस ले लेगा, ले लेना, ठीक है ना, ट्वेंटी थ्री। मान लो अपने पास में जो घड़ी है वो कह रहा है कि भाई उसके अंदर ये टाइम हुआ है, ठीक है। अब हमें पता है कि भाई घड़ी तो बारह बजे तक ही चलती है, पर उसने जस्ट कंफ्यूज करने के लिए या कुछ भी, तो आप चौबीस में से माइनस कर दोगे, ठीक है, या फिर तेईस, अ, फाइव, तेईस साठ में से माइनस कर दोगे। पर इस तरह का कभी भी नहीं होता, कोई भी नहीं होता, सिर्फ एक कंफ्यूजन करने के लिए आपको क्वेश्चन दिया जा सकता है, क्योंकि घड़ी सभी ने देखी है, सभी की घड़ी में बारह तक ही बजते हैं, सभी की घड़ी में बारह तक ही बजते हैं बेटा, ठीक है, क्लियर। हाँ जी, तो बेटा ये रूल सभी में लगेगा, बिल्कुल सभी में लगेगा। चलो जी, अब हम आते हैं फिगर टाइप क्वेश्चन पे। देखो ऐसे क्वेश्चंस भी एग्जाम में काफ़ी क्वेश्चंस आते हैं आप लोगों के एग्जाम में, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चंस को आप कैसे करोगे, तो सिंपल एक ही लॉजिक माइंड में रखना आप लोगों ने। क्या लॉजिक माइंड में रखना है कि लेफ्ट को राइट में लेके जाना, राइट को लेफ्ट में, और कुछ नहीं सोचना Mirror इमेज के अंदर, ठीक है, और कुछ भी नहीं सोचना, सिंपल सा है। तो अब यहाँ पे देखिए क्या है, जो अपनी इमेज बनी हुई है, तो यहाँ पे बेटा देखो जो हमारी, अ, हॉरिजॉन्टल लाइन है, ठीक है, वो हमारी किस में चली जाएगी, राइट में चली जाएगी। तो ए और डी, ए और डी समझने की कोशिश करनी है ध्यान से। ए और डी दोनों के अंदर ही ऐसा हो रहा है कि हमारी राइट में जा रही है इमेज। उसके बाद में हाँ जी, उसके बाद में आप देखो कि जो हमारी हॉरिजॉन्टल लाइन है उसकी तरफ से जो स्लांटिंग लाइन है वो लंबी है, ठीक है। तो हॉरिजॉन्टल की साइड से स्लांटिंग लाइन डी के अंदर आपकी लंबी है, ए के अंदर वो छोटी है, तो क्या आएगा, डी वाला जो है वो करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है। D is the correct answer. Clear बेटा जी? हाँ जी, डी आंसर आ जाएगा आप लोगों का, बिल्कुल जिन जिन का डी आंसर है बिल्कुल सही है। सो नेक्स्ट देखिए, choose the correct mirror image of the given figure from among the four alternatives. चार अल्टरनेटिव्स दिए हुए हैं आपको, इसकी दर्पण छवि चुननी है। अब देखो बेटा यहाँ पे सिंपल सा है कि यहाँ पे एक सर्कल दिया हुआ है आप लोगों को, ठीक है। इस सर्कल के अंदर क्या है, ऊपर अपने पास में एक ट्रायंगल है, ठीक है। अब ट्रायंगल है वो हमारा किस साइड जा रहा है, लेफ्ट की साइड जा रहा है, तो ऑब्वियसली जब हम उसकी Mirror इमेज देखेंगे तो वो किस साइड चला जाएगा, राइट साइड में चला जाएगा। ट्रायंगल राइट साइड में बट रहेगा अपर पोर्शन के अंदर, अपर पोर्शन में राइट में चला जाएगा, ठीक है। उसके बाद में जो हाफ आपका हाफ सर्कल है, ठीक है, वो बेटा लेफ्ट के अंदर क्या हो जाएगा आपका, लोअर पोर्शन के अंदर लेफ्ट में चला जाएगा, ठीक है। हाँ जी बिल्कुल सही है, हाँ जी आंसर आना शुरू हो गया, वेरी गुड। तो यहाँ पे बेटा जी क्या आ जाएगा आपका, डी ऑप्शन आ जाएगा, बिल्कुल सही है। जिन जिन का भी डी ऑप्शन आ रहा है बिल्कुल सही है। अगर डाउट आ रहा है तो मुझे बताओ एक बार, सभी का क्लियर है, अच्छे से समझ आ रहा है? क्या करना है, सिंपल लेफ्ट पोर्शन को हमने राइट में मूव कर देना, राइट वाले को लेफ्ट के अंदर। हाँ जी बेटा जी, अगर आप लोगों को अच्छा लग रहा है, वीडियोस पसंद आ रही है, जो मैं आपको लोगों को समझा रही हूँ वो समझ आ रहा है, तो जल्दी से शेयर कर दीजिए वीडियो को, क्योंकि अभी हम वाटर इमेज भी करने वाले हैं। हाँ जी एक्सप्लेन कर दूँ। देखिए बेटा जी, इसके अंदर देखो हमारे पास में जो फिगर है, फिगर क्या कह रही है, इस तरह की कुछ फिगर बनी हुई है, ये सर्कल है, ठीक है, सर्कल के अंदर इस तरह से इमेज बनी हुई है। इसके अंदर यहाँ पे जो सर्कल है, सर्कल के अंदर यहाँ पे देखो आप इस तरह से इमेज बनी हुई है बेटा, ठीक है। यहाँ पे ये पोर्शन आपका क्या है, ये डार्क पोर्शन है, इस डार्क पोर्शन है, ठीक है। यहाँ पे भी आपके पास में डार्क पोर्शन है और यहाँ पे कुछ लाइंस बनी हुई है। इसके अलावा यहाँ पे आपका एक सर्कल है और यहाँ पे एक ट्रायंगल है, इस तरह की इमेज बनी हुई है। अब यहाँ पे आपने देखना है कि जब आप इसको ट्रायंगल के अंदर, मिरर के अंदर देखेंगे तो ये जो आपका रेक्टेंगल है, ठीक है बेटा, इसके अंदर ये सर्कल आ गया, अब सर्कल के अंदर ये जो डार्क पोर्शन है वो डार्क पोर्शन क्या हो जाएगा आपका, हाँ जी, जो डार्क पोर्शन यहाँ पे है ये इधर चला जाएगा, तो ये डार्क पोर्शन बेटा यहाँ पे आ जाएगा, और ये वाला जो डार्क पोर्शन है ये यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। देखो बिल्कुल सही है। अब जो लाइन मेरी ऐसे थी वो लाइन मेरी ऐसे हो जाएगी, जो मेरा ट्रायंगल यहाँ पे है वो मेरा ट्रायंगल इधर आ जाएगा, और जो मेरा ये हाफ सर्कल इधर है, ठीक है, वो हाफ सर्कल मेरा इधर आ जाएगा और ऐसे होके आ जाएगा बेटा। क्लियर है? हाँ जी बिल्कुल क्लियर है बेटा, आप समझ आ गया? ठीक है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देख रहे थे हम, नेक्स्ट क्वेश्चन का भी बच्चों ने जवाब दिया है, वेरी गुड। हाँ जी देखिए यहाँ पे देखो कह रहा है choose the correct mirror image of the given figure X from the among us the four alternative. चार अल्टरनेटिव आप लोगों को गिवन है, चार अल्टरनेटिव के अंदर अगेन यहाँ पे तो आपको कुछ सोचने की जरूरत नहीं है, क्लॉक गिवन है बेटा, ठीक है, क्लॉक गिवन है, क्लॉक का क्या करोगे आप, सीधा सा उसके अंदर से माइनस कर दोगे, किसमें से, ग्यारह साठ के अंदर से माइनस कर दोगे। वैसे भी देखेंगे तो मिनट की जो सुई है आपकी, ठीक है, वो अपोजिट चली गई है, अपोजिट देखो किस में जा रही है, डी ऑप्शन के अंदर जा रही है आपकी अपोजिट, ठीक है ना। और यहाँ पे आपके पास में सेवन, सिक्स, सेवन और एट के बीच में है, वो आपकी उधर की इधर चली जाएगी, फोर और फाइव के बीच में चली जाएगी। तो बिल्कुल सही है, जिन जिनका भी डी ऑप्शन है बिल्कुल सही जवाब है बेटा जी। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, शाबाश, ये बताइए, कह रहे choose the correct mirror image of the given figure X from the among the four alternatives. चार अल्टरनेटिव आप लोगों के पास में गिवन है। अब देखो जो स्लांटिंग लाइन है आपकी, जो स्लांटिंग लाइन है बेटा वो आपकी एरो इधर जा रहा है, किस साइड जा रहा है आपका, राइट की साइड में एरो जा रहा है, तो राइट से लेफ्ट की साइड में चला जाएगा, ठीक है। ऊपर वाला जो एरो है वो लेफ्ट की साइड चला जाएगा और जो नीचे वाला एरो है वो भी लेफ्ट की साइड चला जाएगा, ठीक है। हाँ जी, तो यहाँ पे देखो बेटा आपके पास में, हाँ जी सी ऑप्शन, सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। सी ऑप्शन के अंदर क्या हो रहा है, जो अपर एरो है वो अपना क्या हो रहा है बेटा, डायरेक्शन चेंज कर रहा है और नीचे वाला एरो भी चेंज कर रहा है, ठीक है। हाँ जी बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, शाबाश, नेक्स्ट बताइए, नेक्स्ट क्या है, चूज द करेक्ट इमेज। अगर अगेन आप लोगों के पास में एक इमेज दी हुई है और उनकी Mirror इमेज दी हुई है, वो आपने फाइंड आउट करना है। देखो बेटा जी, अगर आप लोगों को समझ आ रहा है सारा, ठीक है, अगर आपको लगता है कि हाँ जी हम आप लोगों के पीछे मेहनत कर रहे हैं, तो आपके और बाकी फ्रेंड्स भी प्रिपेयर कर रहे होंगे सीपीओ के लिए, तो आप उनको भी कहिए कि हाँ जी यहाँ से आपको एक अच्छा प्लेटफॉर्म मिल रहा है जिसके अंदर आपको सारा कुछ एक ही प्लेटफॉर्म के ऊपर मिल रहा है और वो भी बिना किसी कॉस्ट के।
हाँ जी, वेरी गुड, आंसर आना शुरू हो गया है। C is the correct option, बिल्कुल सही है बेटा जी। जिन जिन का भी सही सी आंसर है उनका बिल्कुल सही है, ठीक है। एरो हमारा मूव हो रहा है, सी और डी दो ऑप्शंस के अंदर आ रहा है। फर्स्ट और सेकंड तो पहले ही एलिमिनेट हो गई हैं। उसके बाद में हमारे पास में, अ, जो देखो जो सर्कल है, सर्कल के दोनों साइड में हमारे पास देखो बेटा यहाँ पे इस तरह का कुछ सिंबल बना हुआ है। अब इस सिंबल के ऊपर फोकस करना है, ये चेंज हो जाएगा हमारा, ठीक है। हाँ, बस इस यही छोटा सा फर्क है, इसको ध्यान से सी और डी के अंदर जो डिफ्रेंशिएट कर रहा है वो इसी को डिफ्रेंशिएट कर रहा है। थोड़ा सा इससे हम ध्यान से देखेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा। तो C is the correct answer, बिल्कुल सही है। जिन जिनका भी सही जवाब है सी, सी जिनका जवाब है उनका सही है। अब उसके बाद बात, बेटा हम बात कर रहे हैं वाटर इमेज की। वाटर इमेज के अंदर क्या होता है? वाटर इमेज मीन्स अपने जब हम पानी के अंदर किसी भी चीज़ को देखते हैं तो वो हमें कैसी दिखाई देती है। जब हम मिरर के अंदर देखते थे, सिंपल सा एक पॉइंट इसके अंदर हमने ध्यान रखना है कि भाई जब हम मिरर के अंदर देख रहे हैं, बस सिंपल सा एक पॉइंट है, इसको ध्यान से सुन लो। जब हम मिरर के अंदर देखते हैं तो लेफ्ट पोर्शन राइट में चला जाता है, left becomes right and right becomes left, ठीक है बच्चे। और जब आप वाटर में देखते हो, बस एक पॉइंट अगर समझ में आ गया दैट मीन्स कि पूरा क्लियर है आप लोगों का। इसमें क्या होगा, जो टॉप पोर्शन है, अपर पोर्शन है, वो क्या हो जाएगा, बॉटम में चला जाएगा, और जो बॉटम के अंदर है वो हमारा टॉप पे चला जाएगा, ठीक है। अपर पोर्शन लोअर पोर्शन बन जाएगा, लोअर अपर हो जाएगा। बस सिंपल इतना सा ही है और कुछ नहीं है। जैसे कि मैं कहती हूँ भाई ए लिखना है मैंने, जब हम Mirror इमेज देख रहे थे तो Mirror इमेज के अंदर बेटा ए का ए ही रह रहा था, ए का ए ही बन रहा था जब Mirror इमेज देख रहे थे। बट जब हम वाटर इमेज देखेंगे तो वाटर के अंदर क्या देखो, ये जो दो डंडियां है हमारी, ठीक है ना, ये नीचे ये ऊपर चली जाएगी, और ये जहाँ पे जहाँ पे ये मिला हुआ आपस में, ठीक है, ये हमारा नीचे चला जाएगा। तो क्या बन जाएगी हमारी, ऐसी इमेज बन जाएगी। क्लियर? बस ये इतना सा पॉइंट है, इतना छोटा सा एक आपको है ना, मैंने एक स्टिक पॉइंट दे दिया है, सिर्फ इसी के ऊपर आपने सारा का सारा आपका वाटर इमेज आपका क्लियर हो जाएगा। अब देखो आप लोगों को मैं प्रोवाइड कर रही हूँ एक शीट, इसके अंदर क्या है, जितने भी आपके अल्फ़ाबेट्स हैं कैपिटल और स्मॉल सभी की वाटर इमेज दी हुई है, ठीक है। इसके अलावा जो हमारे नंबर्स हैं, नंबर्स की भी वाटर इमेज अवेलेबल है। तो अगर आप इसकी स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो जल्दी से ले लीजिए।
हाँ जी, हो गया बेटा। चलो जी, तो अब देखो यहाँ पे भी आपने एक जो पॉइंट ध्यान रखना है कि जब हम Mirror इमेज कर रहे थे तो उसके अंदर हमारे 11 अल्फ़ाबेट्स ऐसे हैं जिनकी Mirror इमेज सेम रहती है। इसी तरह से अगर हम वाटर इमेज की बात करते हैं तो 8 अल्फ़ाबेट्स ऐसे हैं जिनकी वाटर इमेज सेम रहती है। 8 अल्फ़ाबेट बेटा ऐसे हैं जिनकी वाटर इमेज सेम रहती है, ठीक है। चलो जी, तो अब देखते हैं अब क्वेश्चन का जवाब कौन दे रहा है। सबसे पहला है न्यूक्लियर, ठीक है। एक वर्ड आ गया आपके पास में, एक ध्यान से समझ लीजिए, बाकी के तो फिर मुझे पता आप लोग कर लोगे, ठीक है। अब इसका क्या करना, हमने वाटर इमेज बता रहे हैं, तो वाटर इमेज तो एन बेटा एन की ही पोजीशन पे रहेगा, इधर नहीं जाएगा, ठीक है। इस चीज़ का ध्यान रखना है। एन यहाँ है तो वो यहीं रहेगा, बस सिर्फ उसकी पोजीशनिंग चेंज हो जानी है, ठीक है। हाँ जी, समझ आ गया। तो यहाँ पे क्या हो रही है, उसकी सिर्फ पोजीशनिंग ही चेंज हो रही है। तो यहाँ पे हमारा ये एन कैसा आएगा बेटा, हाँ जी, एन कैसे बन जाएगा आपका, ऐसे बन जाएगा, ठीक है, क्लियर। हाँ जी, उसके बाद में एन यू, यू अब हमारा ऐसे जा रहा है तो यू कैसे आ जाएगा, ऐसे आ जाएगा, ठीक है। सी बिल्कुल वैसे का वैसा ही रहेगा। जब हम एल की बात कर रहे हैं तो भी डंडी तो ऐसी की ऐसी ही रहेगी, बस ये जो नीचे था ये इधर चला जाएगा, डन। अब उसके बाद बेटा ई, ई देखो, अब ई वहाँ पे हमारे पास में ई की पोजीशनिंग चेंज हो रही थी, ठीक है। ई जो था अब बट यहाँ पे हमारा ई वैसा ही रहेगा जैसा कि ई होता है, ए ऐसे हो जाएगा। जब आर की बात कर रहे हैं तो आर बेटा क्या होगा हमारे पास में, ये सर्कल ऐसे आ जाएगा और ये ऊपर चला जाएगा, डन। तो बिल्कुल सही है, जिन जिन का भी फोर्थ आंसर आ रहा है वो बिल्कुल सही है। तो क्या आंसर आ जाएगा बेटा, fourth is the correct answer. समझ आ गया? हाँ जी, किसी को कोई भी डाउट हो बेटा इसके अंदर, बिल्कुल क्लियर है? अगर समझ आ गया है तो जल्दी से मुझे नेक्स्ट का जवाब बता दीजिए। शाबाश, वेरी गुड। हाँ जी शाबाश, बताइए बेटा। इसके अंदर भी देखो मैं आप लोगों को क्लॉक वाला भी कराने वाली, बहुत अच्छे क्वेश्चंस आने वाले हैं और फिगर रिलेटेड क्वेश्चंस भी आएँगे, ठीक है। क्लॉक रिलेटेड अगेन आपको ट्रिक भी मिलेगी कि कैसे आप सॉल्व करोगे। चलो जल्दी से बता दीजिए क्या आंसर आएगा। देखो यहाँ पे ब्रिज, तो जो बी है, बी बी की पोजीशन पे ही रहेगा, बट बी का क्या बन जाएगा, वो पी बन जाएगा बेटा, ठीक है। हाँ जी, ध्यान से देखिए, बी का क्या बन जाएगा, पी बन जाएगा, तो दोनों में ही है। अब दूसरे पोजीशन पे आ रहा है आर, ठीक है। आर, आर देखिए, आर के अंदर देखो हमारा आर ऐसे बन रहा है बेटा, ठीक है। अब ये नीचे की साइड चला जाएगा, ये जो यहाँ पे ऊपर आ रही है वो यहाँ पे क्या हो जाएगी, ऐसे नीचे आ जाएगी, ठीक है। हाँ जी, आई, हाँ जी, हाँ जी, शाबाश, बताइए, वेरी गुड। हाँ जी, बी, बी बिल्कुल सही जवाब है। तो जिन जिन का भी बी आंसर है बिल्कुल सही है बेटा, बी आंसर बिल्कुल सही है। हाँ जी, B is the correct answer, very good. हाँ जी, चलो बेटा जी नेक्स्ट बताइए जल्दी से क्या है। Choose the alternative which is closely resemble the water image. Again water image बतानी आप लोगों ने। चलो शाबाश बेटा बताइए वाटर इमेज। एक बार जो भी लेट आए क्लास के अंदर बेटा, वाटर इमेज में क्या करना है हमने, जो अपर पोर्शन है वो डाउन में चला जाएगा, डाउन पोर्शन अपर पोर्शन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे जी लिखा हुआ है हमारे पास में, जी जैसे लिखा हुआ है तो जी हमारा कैसा बन जाएगा, जी ऐसे लिखा हुआ है बेटा, ठीक है, जी हमारा इस तरह से बना हुआ है, तो जी कैसे बन जाएगा ये हमारे पास में कुछ इस तरह से अपने पास में इमेज बनेगी इसकी। हम्म, यहाँ से बेटा ये नीचे की साइड आ रहा है सी, तो ये अपने पास में, अम, कैसे लिखोगे इसको लिखने के अंदर ऐसे ऐसे आ जाएगा बेटा, इस तरह से कुछ बन जाएगा। देखो बेटा कुछ, ठीक है ना, हाँ सॉरी सॉरी सॉरी, पोजिशनिंग तो सेम ही रहेगी। इस तरह से देखो बेटा कुछ बनेगा, ठीक है। हाँ जी देखो इस तरह से कुछ बनेगा बिल्कुल। तो जी तो सभी के अंदर सेम ही लिखा हुआ है, आर भी, फिर उसके बाद में बेटा बन रहा है नाइन। हाँ जी, तो नाइन का क्या बन जाएगा आपका, सिक्स बन जाएगा। नाइन का क्या बन जाएगा बेटा हमारे पास में, सिक्स बन जाएगा। हाँ जी, अलग अलग आंसर आ रहे हैं, सी और डी में कंफ्यूजन हो रही है। देखो बेटा सी और डी के देखो ध्यान से, हाँ शाबाश, सी और डी को देखो। यहाँ पे बेटा जो अपने पास में सी है, सी बिल्कुल सही है, देखो सी सही है बिल्कुल। देखो बेटा जो डी है उसके अंदर ए को बिल्कुल वैसा ही लिखा हुआ है जैसा ए होता है, बट ए वैसा नहीं होता, ए की पोजीशनिंग चेंज होगी, ठीक है। तो जिन जिन का भी सी आंसर है, ठीक है, वो बिल्कुल सही है, सी वाला बिल्कुल सही है, क्योंकि वहां पे जो ए है आपका फोर्थ ऑप्शन के अंदर, उसके अंदर ए को बिल्कुल एज it is लिखा हुआ है और वाटर इमेज में ए की पोजीशन चेंज होती है, ठीक है। तो third is the correct answer. हाँ जी, किसी को कोई डाउट हो इसके अंदर, third is the correct answer.
चलो जी, सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, A one M three B. A सभी को लिखना आता है, ए अपना बिल्कुल चारों के चारों के अंदर सेम लिखा हुआ है बेटा। उसके बाद में वन देखो, वन यहाँ पे आपके पास में फर्स्ट और सेकंड दोनों का आपके पास में एलिमिनेट हो गया है। कौन सा है, या तो थर्ड में और फोर्थ में, दोनों में सही है वन। उसके बाद एम देखिए, एम की पोजीशनिंग भी चेंज होगी बिल्कुल। अब थर्ड और फोर्थ दोनों में ही एम इसलिए सेम दिया हुआ है, ठीक है। हाँ जी, दोनों के अंदर सेम आंसर दिया हुआ है थर्ड का। उसके बाद में देखो थ्री को देखो ध्यान से, हाँ यहीं से आपके पास में आ जाएगा। जब आप थ्री लिख रहे हो तो थ्री के अंदर फोर्थ ऑप्शन के अंदर उसकी लेफ्ट राइट पोजीशन चेंज कर रहा है, ठीक है, बट हमें लेफ्ट राइट पोजीशन नहीं चेंज करनी है। So third is the correct answer. बेटा देखो ए इज द करेक्ट। हाँ जी वीरेंद्र यादव, बेटा ए कैसे हो जाएगा, देखो यहाँ पे ए कैसे हो जाएगा, देखो वन को देखो आप, वन को देखो, जब वन को चेंज करेंगे तो वन के अंदर जैसे ये है वन, ठीक है, वीरेंद्र सिंह कह रहे हैं कि ये वन तो यहाँ पे बेटा ये जो आपका इसी साइड ही जाएगा ना, इस साइड थोड़ी ना जाएगा। क्लियर? सो चलो नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट बताइए शाबाश, E eight T four E nine C, eighteenth question बताइए शाबाश। वाटर इमेज बतानी है आपने। हाँ जी very good Krishna Kittu, very good शाबाश। बाकी बाकी भी जल्दी से देखिए कैसे क्या करना है हमने। देखो ई है बेटा, ई वैसे का वैसा ही रहेगा। एट के अंदर जो अपर सर्कल है वो हमारा नीचे आ जाएगा छोटे वाला, तो यहाँ पे चारों ही ऑप्शन में यही शो कर रहा है। उसके बाद में टी की पोजीशनिंग देखिए आप, टी देखिए बेटा जी, तो जो टी है वो फोर्थ वाला बिल्कुल सही है, तो यहीं से आपके पास में आंसर आ गया, fourth is the correct answer. कौन सा है? फोर्थ करेक्ट आंसर है, ठीक है। अब हम आ जाते हैं अपनी घड़ी पे। अब हम घड़ी पे आ रहे हैं तो यहाँ पे कह रहा है find the water image. Water image कैसे फाइंड आउट करोगे? जब हमने मिरर इमेज फाइंड आउट करी थी तो उसके लिए मैंने आपको बहुत बड़ा ही इजी सा मेथड बताया, अभी बारह ग्यारह साठ के अंदर से उसको माइनस कर देंगे। वाटर इमेज में क्या करेंगे? हाँ जी बेटा, वाटर इमेज में क्या करेंगे, देखिए ये हमारे पास में एक क्लॉक है, ठीक है। अब मान लीजिए यहाँ पे हमारे पास में टाइम दिया हुआ है क्या, सिक्स फिफ्टीन, सिक्स फिफ्टीन दिया हुआ है, सिक्स यहाँ पे और फिफ्टीन के लिए एक सुई यहाँ पे आएगी मेरी, ठीक है, और एक यहाँ पे आएगी, सिक्स फिफ्टीन हो गए। अब वाटर इमेज के अंदर करेंगे तो बेटा ये जो पोर्शन है ये यहाँ पे चला जाएगा, ठीक है, ऊपर चला जाएगा, और ये यहीं पे ही रहेगा, ये यहीं पे ही रहेगा क्योंकि ये तो सेंटर में है। तो क्या आ जाएगा अपने पास में टाइम बारह पंद्रह आ गया। तो इसके लिए हमें क्या करना है कि जब भी हमारे पास में वाटर इमेज निकालनी है तो उसको हमने क्या करना है बेटा, अट्ठारह तीस, ठीक है, क्या करना है, अट्ठारह तीस में से माइनस कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पे अपने पास में क्या टाइम दिया हुआ है, छः पंद्रह, तो छः पंद्रह करोगे तो क्या आ गया, बारह पंद्रह, बारह बज के पंद्रह मिनट। याद रखना है जो वाटर इमेज करनी है बेटा तो बारह बजे में से माइनस करना है, ठीक है। तो बारह बजे के अंदर क्या करेंगे हम उसको ग्यारह साठ लिख सकते हैं क्योंकि मिनट के अंदर से मिनट भी माइनस करना है। और जब हमने वाटर इमेज निकालनी है तो वाटर इमेज में क्या करोगे, ग्यारह साठ में से आप माइनस करोगे, किसमें से माइनस करोगे, ग्यारह साठ में से माइनस करोगे। क्लियर है? हाँ जी, तो आंसर क्या आ जाएगा, A is the correct answer. और ये सभी पे अलाउ अप्लाई होगा, सभी पे अप्लाई होगा, ठीक है। अब यहाँ पे एक पॉइंट और है ध्यान देने वाला, अगर मेरे पास में अगर मेरे पास में टाइम आ जाए कि छः बज के पैंतालीस मिनट की वाटर इमेज बतानी है, फिर क्या करेंगे, हाँ जी छः बज के पैंतालीस मिनट है, फोर्टी फाइव मिनट, फिर क्या करेंगे, तो बेटा ये तीस है ना, इसके अंदर साठ ऐड कर देंगे और इधर से एक कैरी ले लेंगे, सिंपल सा है। तो क्या हो जाएगा हमारे पास में सत्रह नब्बे, क्या बन जाएगा सत्रह नब्बे, तो सत्रह नब्बे में से आप माइनस कर दोगे, ओके। हाँ जी, ये आप सभी जगह पे अप्लाई कर सकते हो जहाँ पे भी आपके पास वाटर इमेज आपसे पूछी जाए। चलो जी, तो अब बता दीजिए सात बज के बीस मिनट की वाटर इमेज बतानी है आपने। Find out the water image when exact time shown in a clock was seven twenty. देखो बेटा, मैं आप लोगों को बार बार बता रही, सिर्फ वीडियो देखने से काम नहीं चलेगा, प्रैक्टिस भी जरूरी है। तो आप अगर हमारे चैनल को के ऊपर जो रजिस्टर करते हैं, ठीक है ना, अगर आप रजिस्टर करते हो इसको सीपीओ को, तो यहाँ पे हाँ जी बेटा, जब आप इसको रजिस्टर करते हो तो रजिस्ट्रेशन के साथ में ही आप लोगों को वहाँ पे आपका जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं, ठीक है ना, जब आप वहाँ पे जाके अपनी वीडियो को देखोगे तो वहाँ पे आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी मिलेंगे, ठीक है। पीडीएफ भी आप लोगों को अवेलेबल होगी, जो मैंने क्लास में क्वेश्चन कराए सभी की पीडीएफ आप लोगों को अवेलेबल होगी। इसके अलावा पीडीएफ के अलावा आप लोगों को टेस्ट भी मिलेगा प्रैक्टिस वास्ते, तो यहाँ पे आप लोगों को पता चल जाएगा कि हाँ जी मेरा टॉपिक कितना तैयार है। तो जिन्होंने अभी तक रजिस्टर नहीं किया है वो आप इसको हाँ जी, शाबाश करिए। इसके अलावा बेटा जी हमारा SSC CPO का Telegram Channel भी है, उसका भी आपका लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, आप वहाँ से उसको भी लिंक आप हाँ जी वहाँ पे लिंक पे जाके इसके साथ में भी आप क्या कर सकते हो कि Telegram Channel पे भी अगर आप हमारे साथ में जुड़ते हो तो उस केस के अंदर क्या है कि हम आपको जो टेस्ट है टेस्ट का लिंक भी प्रोवाइड करवा सकते हैं, ठीक है। हाँ जी शाबाश बेटा जी, आंसर बताइए। Twenty one question, twenty first question का आंसर क्या आएगा? देखो लेफ्ट जो अपर पोर्शन है वो लोअर में चला जाएगा, नीचे सर्कल है बेटा सर्कल ऊपर चला जाएगा, ठीक है। अब सर्कल फर्स्ट और सेकंड, यहाँ पे ध्यान से समझिए, फर्स्ट और सेकंड दोनों ऑप्शन के अंदर सर्कल आपका ऊपर है, ठीक है, और ये आपका जो ट्रायंगल है वो नीचे जा रहा है। अब ट्रायंगल में भी देखो डिफरेंस, अब हमने जो फाइंड आउट करना वो ट्रायंगल के अंदर करना है। तो ट्रायंगल है आपका, ट्रायंगल के अंदर आप यहाँ पे देखिए कि जो ट्रायंगल है वो उसकी भी तो पोजिशनिंग चेंज होगी, ठीक है ना, उसकी भी पोजीशनिंग चेंज होगी। तो जो सेकंड ऑप्शन है that is your correct answer. तो जिन जिन का भी बी आंसर है बिल्कुल सही है। चलो जी नेक्स्ट बताइए ट्वेंटी टू। वीरेंद्र यादव कह रहे हैं ट्वेंटियथ का क्या आंसर है, ट्वेंटियथ क्वेश्चन। चलो जी एक बार फिर देख लेते हैं, बिल्कुल सही है बेटा, डाउट नहीं छोड़ना। यहाँ पे क्या कह रहा है कि shown clock in seven twenty, seven twenty का टाइम शो कर रहा है, सेवन ट्वेंटी, ठीक है जी। सेवन ट्वेंटी को क्या करोगे आप, हाँ जी एटीन थर्टी में से बेटा माइनस कर देंगे तो आंसर आ गया आपके पास में eleven ten, B is the correct answer, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का बेटा बी आंसर है, ठीक है। हाँ जी क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का भी बी आंसर है। उसके बाद में आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर, हाँ जी क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, हाँ जी क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू बताइए, शाबाश। हाँ जी शाबाश बेटा जी, ध्यान से देखिए इसको, बताइए क्या आंसर आएगा। हाँ जी बी, तो देखिए बेटा जी क्या आंसर आ जाएगा इसका। हमारे पास में देखो चारों के चारों ऑप्शन के अंदर ट्रायंगल की पोजीशन चेंज हो रही है। सबसे पहले तो हम यही देखेंगे, उसके बाद हम उसके अंदर जो एरोज बने हुए हैं उनकी पोजीशनिंग देखेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे उसके अंदर का जो ट्रायंगल है उसकी भी पोजीशन चेंज होएगी, उसके अंदर के ट्रायंगल की भी पोजीशन चेंज होगी, ठीक है। तो यहाँ पे उसके बाद में जो एरोज हैं, एरोज यहाँ पे जो अपर एरो है बेटा वो नीचे की साइड चला जाएगा, लोअर अपना ऊपर चला जाएगा। तो यहाँ पे अपने पास में आंसर है second option is the correct answer. जिन जिन भी कैंडिडेट का बी आंसर है उनका बिल्कुल सही है, जिनका भी बी आंसर है बिल्कुल सही है बेटा। तो आंसर क्या आ जाएगा, ट्वेंटी सेकेंड क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा बी। चलो जी ये बताइए, choose the correct water image, water image बतानी है आपने बेटा, सेम नहीं है, माइनर सा डिफरेंस है दोनों के अंदर। हाँ जी शाबाश, बताइए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री। वीडियो को बेटा मैक्सिमम शेयर करना है आप लोगों ने। हाँ जी, जो भी आपके फ्रेंड्स हैं वो भी तैयारी कर रहे होंगे सीपीओ की। कोई भी ऐसा प्लेटफॉर्म नहीं है जहाँ पे आपका फ्री में, फ्री में कंप्लीट कोर्स आपको प्रोवाइड किया जाए। हम आपको फ्री में कंप्लीट कोर्स प्रोवाइड कर रहे हैं, डेली टू क्लासेस आप लोगों को प्रोवाइड की जा रही हैं और साथ में हम आप लोगों को टेस्ट भी दे रहे हैं। हाँ जी वेरी गुड, बताइए बेटा जी क्या आंसर आएगा। हाँ जी मनोज कुमार कह रहे हैं फोर्थ, बिल्कुल सही है बेटा जी। जिनका भी फोर्थ आंसर है उनका बिल्कुल सही है, जिनका भी आंसर फोर्थ है वो बिल्कुल सही है। थोड़ा सा ध्यान से एनालाइज करना है हमने फिगर को। विजेंद्र यादव कह रहे हैं सी, सी नहीं बेटा, देखो डी आंसर आएगा, फोर्थ करेक्ट आंसर है। थोड़ा सा इसको ध्यान से एनालाइज करना है। देखो थर्ड और फोर्थ ऑलमोस्ट एक जैसी दिखाई दे रही है आप लोगों को, ऑलमोस्ट एक जैसी दिखाई दे रही है, बस थोड़ा सा डिफरेंस है। जो यहाँ पे सर्कल, दोनों सर्कल जब यहाँ पे बीच में जुड़ रहे हैं तो उसके बीच में एक स्क्वायर बना हुआ है, ठीक है ना, उस स्क्वायर से आपका डिफ्रेंशिएट हो रहा है। जो बीच में स्क्वायर बना हुआ है बेटा उससे डिफ्रेंशिएट हो रहा है, तो उसको थोड़ा सा आप जोड़ के देखिए तो यहाँ पे आंसर फोर्थ आ जाएगा, फोर्थ बिल्कुल सही आंसर है, ठीक है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, कहता है choose the correct water image of the given figure from amongst the four alternative. चार अल्टरनेटिव गिवन है आपके और इसके अंदर से आपने इसकी वाटर इमेज बतानी है, तो शाबाश बताइए। हाँ जी शाबाश बेटा बताइए।
हाँ जी, देखिए बेटा क्या हो रहा है इसके अंदर, हमारे पास में बेटा एक ट्रायंगल है, एक सर्कल है, ठीक है, और एक और फिगर बनी हुई है, तीन फिगर्स बनी हुई है एक सर्कल के अंदर, एक सर्कल के अंदर तीन फिगर्स आप लोगों की बनी हुई है। तो अब यहाँ पे देखो जो ट्रायंगल है, ट्रायंगल की पोजीशनिंग चेंज हो जाएगी, ट्रायंगल का जो, अ, जुड़ा हुआ पार्ट है वो नीचे आ जाएगा, लाइन ऊपर चली जाएगी, ठीक है जी, बेस आपका अपर हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखो आपके पास में जो थर्ड ऑप्शन है, थर्ड और फोर्थ और फर्स्ट इसके अंदर ही हो रहा है। उसके अलावा अब हमारा जो है नीचे सर्कल है, अब सर्कल के ऊपर हम फोकस करते हैं। सर्कल हमारा ऊपर चला जाएगा, बिल्कुल सही है, ठीक है, सर्कल ऊपर चला जाएगा, बट जहाँ पे जो सर्कल जब ऊपर जाएगा तो बेटा यहाँ पे जो सर्कल है इसके भी चार हिस्से किए हुए हैं और एक हिस्सा आपका डार्क है, ध्यान से देखो एक हिस्सा अपना डार्क है, तो जो डार्क वाला पार्ट है वो नीचे जाएगा, ठीक है, और पोजीशनिंग सेम ही रहेगी। तो वो किसमें हो रहा है, थर्ड वाली ऑप्शन में हो रहा है बेटा, देखो ध्यान से। तो यहाँ पे third is the correct answer, third बिल्कुल सही है, थर्ड बिल्कुल सही है बेटा जी। तो आंसर क्या आ जाएगा, third is the correct answer, ठीक है। हाँ जी, एक स्टूडेंट ने कहा है कि क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, 22 में आ जाते हैं बेटा, दोबारा से कोई बात नहीं, देखिए। हाँ जी, क्वेश्चन नंबर 22 देखिए, इसके अंदर इसको समझा देती हूँ बेटा मैं क्या हो रहा है कि देखो यहाँ पे अपने पास में जो सेकंड ऑप्शन है, ठीक है, सेकंड ऑप्शन पे फोकस करिए। यहाँ पे बेटा देखो जो ट्रायंगल है, ट्रायंगल की दोनों की पोजीशनिंग चेंज हो रही है, बिल्कुल सही है, ट्रायंगल की तो सभी में ही सर, चारों के चारों ऑप्शंस में पोजीशनिंग चेंज हो रही है। अब हमने जो ध्यान देना है इसमें बस थोड़ा माइनर सा है कि यहाँ पे जो सर्कल है, सर्कल के अंदर भी डार्क पोर्शन है, ठीक है ना, और जो डार्क पोर्शन है सर्कल में लोअर हाफ डार्क है, सर्कल के अंदर लोअर हाफ जो है वो डार्क है बेटा, तो वो अपर हाफ डार्क होएगा, तो आंसर क्या हो जाएगा, बी आंसर हो जाएगा, ठीक है कृष्णा, ओके। सो बेटा जी मैं आप लोगों को बार-बार कह रही हूँ क्या करना है, सभी ने चैनल को सब्सक्राइब करना है, अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर करना है, ठीक है। और देखो क्या है, हमारा मेन मोटिव ये है कि हाँ जी आप लोगों का पेपर क्लियर करवाया जाए। अब आप लोगों के ऊपर है कि आपकी डेडिकेशन कितनी है, आप कितनी डेडिकेशन के साथ क्लास अटेंड करते हो, ठीक है बेटा, क्योंकि हम अगर आप अब कोशिश करेंगे, ठीक है ना, अगर आप अपना 100% abhipedia को देंगे तो हमारी भी पूरी कोशिश है कि 101% आप लोगों को प्रोवाइड किया जाए, सो that कि आप लोगों का एग्जाम डेफिनेटली क्लियर हो। सो थैंक यू बेटा जी, थैंक यू सो मच।